नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Objective Center पर। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे ट्रेड हस्त औजार पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जो कि UPPCL, UPRVUNL TG2 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको मिलेंगे प्रीवियस ईयर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन 2018-19 के ज़्यादातर रहेंगे, जैसे कि इसरो, UPPCL, UPRVUNL, DMRC, NMRC, इन सब में आए हुए क्वेश्चन हैं। तो जितने लोग लाइव देख रहे हैं वीडियो, वो लोग अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और शाम को डेली 7 बजे आ जाया करें लाइव देखने के लिए। आप लोग पार्टिसिपेट हों, आप अपना आकलन करें। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सभी लोग कमेंट बॉक्स में अपना आंसर बताएंगे। पहला क्वेश्चन है, S W G is use to measure. S W G मतलब क्या होता है कि standard wire gauge. Standard wire gauge को मापने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। किस लिए मापने, किसका मापन के लिए हम लोग एस डब्ल्यू जी का यूज करते हैं। देखिए एस डब्ल्यू जी मतलब होता है आपका स्टैंडर्ड वायर गेज। एक बार फिर से सुन लीजिए। तो स्टैंडर्ड वायर गेज जो होता है यह व्यास को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, डायामीटर। दूसरा क्वेश्चन है कि which of the following wire gauge will have highest current carrying capacity. निम्न में से किस तार गेज में उच्च धारा वहन क्षमता होगी। तो देखिए उच्च धारा वहन क्षमता जिसकी होगी वह रहता है 18 नंबर का स्टैंडर्ड वायर गेज। तो जिस तार का एस डब्ल्यू जी कम होता है उस तार का व्यास अधिक होता है, और इसके विपरीत जिस तार का एस डब्ल्यू जी अधिक होता है उस तार का व्यास कम होता है। अतः कम एस डब्ल्यू जी वाले तार का व्यास अधिक होने के कारण उसका जो प्रतिरोध होता है वह कम होगा, क्योंकि आपको पता होता है कि R equal to rho L upon A होता है। और इससे क्या हो जाएगा, ये कम हो जाएगा, और कम होने से क्या हो जाएगा कि इसमें जो धारा होगी वह अधिक प्रवाहित होगी। अतः क्या होगा, प्रश्नानुसार उपरोक्त प्रश्न में 18 एस डब्ल्यू जी वाले तार में अधिक धारा प्रवाहित होगी। यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है, which of the following compass is use to draw very large circle. तो बहुत बड़े वृत्त बनाने के लिए कौन सा कंपास प्रयुक्त किया जाता है। तो बहुत बड़े वृत्त आपको बनाना है तो कंपास जो बीम, ये बीम कंपास रहता है, तो बहुत बड़े वृत्त बनाने के लिए बीम कंपास प्रयुक्त किया जाता है। चौथा क्वेश्चन है, देखिए UPPCL TG2 में आया था, 24 जनवरी 2019 को आया हुआ है। तो संकीर्ण जगहों में काम करने के लिए किस प्रकार के प्लायर्स का उपयोग किया जाता है। तो संकीर्ण जगहों में काम करने के लिए जो प्लायर यूज किया जाता है वह लंबा नोकदार प्लायर रहता है। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। संकीर्ण जगहों में काम करने के लिए लंबा नोकदार प्लायर उपयोग किया जाता है। इस प्लायर को सीधे एवं वक्र जा के रूप में बनाया जाता है और इसका उपयोग विशेष रूप से छोटे भागों को सीमित क्षेत्र में पकड़ने के लिए किया जाता है। इसकी लंबाई 160, 180, 200, 220 एम एम तक होती है।
पांचवा क्वेश्चन है कि रेती में प्रयुक्त होने वाली सामग्री है। तो देखिए जो रेती में प्रयोग होने वाली सामग्री रहती है तो वह हमारा रेती बनाया जाता है, उच्च कार्बन स्टील का बनाया जाता है। यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। रेती का प्रयोग किसी कार्यखंड की सतह पर खुरदरी यानी कि रफ सरफेस वाले टूल को रगड़कर पदार्थ को चूर्ण के रूप में हटाने की प्रक्रिया को रेतना कहते हैं तथा इस टूल को रेती कहा जाता है। Low tension high tension L T and S T, low tension और हाई टेंशन लाइन पर काम करने वाले electrician के पास क्या होना चाहिए? तो इस पे काम करने के लिए क्या होना चाहिए कि वायरमैन प्रमाण पत्र होना बहुत ज़रूरी होता है। यहाँ पे इसका ए आंसर करेक्ट होगा। बाकी आपको पता होगा कि आधार कार्ड इतना मायने नहीं रखता, क्योंकि ये आपका बताएगा कि हाँ आप एक electrician हैं, आपको इसकी जानकारी है। आधार कार्ड तो सबके पास होता है, इसका तो कोई मतलब नहीं, राशन कार्ड से कोई मतलब नहीं, ड्राइविंग लाइसेंस से भी कोई मतलब नहीं है। सातवां क्वेश्चन है, एक लग में केबल किसका उपयोग करते हुए क्रिम्प किया जाता है? तो एक करणक लग में केबल का जो प्रयोग किया जाता है या क्रिपिंग करने वाला उपकरण यानी कि चिमटा या प्लायर का उपयोग किया जाता है। यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट होगा। आठवां क्वेश्चन है कि टी स्क्वायर का प्रयोग कितने डिग्री तक की कोण की सटीकता को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो देखिए जो टी स्क्वायर रहता है इसके द्वारा हम लोग कितना 90 डिग्री तक यूज कर सकते हैं सटीकता मापने के लिए। ये आपका UPPCL में आया हुआ क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। 24 जनवरी 2019 का आया हुआ था। तो अगर वीडियो आपको दोस्तों पसंद आ रहा हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, जितने लाइव देख रहे हैं, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। सबको बता दें कि यहाँ पर लाइव टेस्ट डेली शाम को 7 बजे कराया जाता है, सभी लोग लाइव आ जाएं। जितने लोग रहेंगे लाइव में उतना ही मज़ा आएगा टेस्ट देने में। नौवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा उपकरण एक electrician के टूल किट में नहीं पाया जाता है? तो electrician के टूल किट में जो नहीं पाया जाता है वह क्या रहता है आपका वॉइस, क्योंकि पता है ये आपका मैकेनिकल से संबंधित है। बाकी आपको electrician चाकू, टेस्ट लैंप और स्क्रू ड्राइवर ये सब होना जरूरी होता है। वॉइस के आपको एक क्लैंपिंग डिवाइस होती है। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। दस नंबर क्वेश्चन है कि काम करने के लिए वॉइस का चयन किस पर निर्भर किया जाता है? तो देखिए जो वॉइस का चयन किया जाता है उसके जबड़े की चौड़ाई के आधार पर किया जाता है, जबड़े के आकार या कब्जे के आकार। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। यह कई प्रकार का होता है, इसका जो साइज होता है जाप के साइज से लिया जाता है। कुछ वॉइस जैसे आपके बता देते हैं, जैसे कि बेंच वॉइस होता है, इस बेंच वॉइस को हम लोग समांतर वॉइस भी कहते हैं और इसका प्रयोग क्या करते हैं, चीज़ों को पकड़ने के लिए करते हैं। और दूसरा अगर आप बात करें तो पाइप वॉइस भी होता है। पाइप वॉइस क्या करता है, काटने और चूड़ी डालने के समय पकड़ने के काम आता है। और मशीन वॉइस भी होता है, लाइन वॉइस भी होता है, हैंड वॉइस भी होता है, पिन वॉइस भी होता है।
ग्यारह नंबर क्वेश्चन की पावर हेक्साब्लेड की मोटाई कितनी होती है? धातु काटा नारी जो होता है, तो देखिए जो पावर हेक्साब्लेड होती है उसकी जो मोटाई रहती है यह आपका एक दशमलव दो सात एम एम से दो दशमलव पाँच चार एम एम होता है। देखिए यहाँ पे ये सेंटीमीटर दिया है, ये सेंटीमीटर नहीं ये एम एम रहेगा, आप इसे एम एम बना लीजिए कि एक दशमलव दो सात एम एम से दो दशमलव पाँच चार एम एम तक होता है। यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट होगा। बारह नंबर क्वेश्चन है, किस प्रकार के उपकरण का उपयोग कैलिपर के अंदर माप स्थानांतरित करने के लिए किया जाता है? ऑप्शन जानी कैलिपर, स्टील पैमाना, विभाजक, लेग कैलिपर। तो देखिए UPPCL TGT 2 का आया हुआ क्वेश्चन है 25 जनवरी 2019 को। आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं इसका आंसर क्या हो सकता है। तो देखिए कि जिस प्रकार के उपकरण का उपयोग कैलिपर के अंदर माप स्थानांतरित करने के लिए किया जाता है वह हमारा स्टील पैमाना होता है। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। स्टील रूल एक मौलिक मापक साधन है, इसका प्रयोग हम लोग डिस्टेंस मेजरमेंट और रूलिंग स्ट्रेट लाइंस में भी किया जाता है। इसका प्रयोग विभिन्न क्षेत्रों जैसे ज्यामितीय, टेक्निकल ड्राइंग, इंजीनियरिंग और कंस्ट्रक्शन में भी होता है। तेरह नंबर क्वेश्चन है जो कि UPPCL TGT 2 में आया हुआ क्वेश्चन है। तो यहाँ पे आपको पता चल गया होगा कि सारे क्वेश्चन यहाँ पे प्रीवियस ईयर के ही कराए जा रहे हैं, तो आप लोग देखना ना भूलिए रोज़ शाम को सात बजे। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि क्षेत्र पृष्ठ की वर्गता की जांच करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? इस्पात मापी, गुनिया, सार्वत्रिक पृष्ठ प्रमापी, ऋजु कोण। तो क्षेत्र पृष्ठ की वर्गता की जांच करने के लिए जिस उपकरण का उपयोग किया जाता है यह उपकरण रहता है गुनिया। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, गुनिया। चौदह नंबर क्वेश्चन है जो कि यूपीपीसीएल का ये भी है, बरमाई के अंत में सॉकेट से बर्मा को आसानी से हटाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है ड्रिल चक, ड्रिफ्ट, स्लीव, टैंक। तो बरमाई के अंत में सॉकेट से बर्मा को आसानी से हटाने के लिए जो उपकरण यूज किया जाता है वह रहता है ड्रिफ्ट रहता है, यानी कि अधिछिद्रक रहता है। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, जबकि ड्रिल, स्लीव और टोंग का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, the size of the hammer is decided by its. हथौड़े का जो आकार होता है उसे हम लोग किसके द्वारा निर्धारित करते हैं आपको बताना है। तो देखिए जो हथौड़े का आकार होता है इसे हम लोग उसके भार के द्वारा करते हैं निर्धारित, यानी कि weight of the hammer, hammer के भार के द्वारा निर्धारित किया जाता है। तो यहाँ पे हमारा ये आंसर करेक्ट हो जाएगा, जो कि एनएमआरसी में आया हुआ क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट था। फिर एनएमआरसी मेंटेनर में आया हुआ क्वेश्चन है। तो स्क्राइबर आर मेड ऑफ, स्क्राइबर जो होता है यह किस पदार्थ का बनाया जाता है आपको बताना है। तो स्क्राइबर का जो मटेरियल रहता है यह आपका हाई कार्बन स्टील का रहता है, तो हाई कार्बन स्टील से बनाया जाता है। स्क्राइबर आपको उच्च कार्बन स्टील से बना हुआ नुकीला व पैना औजार होता है। इसका प्रयोग क्या होता है कि कर्तन कार्य से पहले कार्यखंड पर मार्किंग करने के लिए उस स्थान पर किया जाता है जहां पर पेंसिल का उपयोग हम लोग नहीं कर सकते हैं। तो जहां पर हम लोग पेंसिल का उपयोग नहीं कर सकते हैं वहां पर हम लोग स्क्राइबर का यूज करते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन कि छोटे कार्य में काटने, मरोड़ने, पकड़ने और जकड़ने के लिए कौन से उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो छोटे कार्य को पकड़ने, मरोड़ने, पकड़ने और जकड़ने के लिए जो उपकरण यूज किया जाता है वह कम्बिनेशन प्लायर रहता है, जो कि हम लोग यूज करते हैं घरों में, जनरल पर्पज़ के लिए यूज होता है ये। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट होगा। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है कि कंडक्टर के आकार को नापने के लिए उपयोग किया जाने वाला मानक वायर गेज के खांचों में बेयर कंडक्टर डालते समय बेयर कंडक्टर को क्या होना चाहिए? ऑप्शन है खांचों में ढीला होना चाहिए, ना तो कसा हुआ और ना ही ढीला होना चाहिए, खांचों में कसा हुआ होना चाहिए, आसानी से खांचों में नहीं जाना चाहिए। तो इसके लिए क्या होना चाहिए कि ना तो कसा हुआ हो और ना ही ढीला हो, ऐसा हमें चाहिए कि कंडक्टर के आकार को नापना है अगर, तो क्या है कि उपयोग किया जाने वाला जो मानक वायर गेज है उसके खांचों में जो बेयर कंडक्टर डालते समय बेयर कंडक्टर को ना तो कसा होना चाहिए और ना ही ढीला होना चाहिए। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि ब्रिटानिया जोड़ एक प्रकार का विद्युतीय जोड़ है, उसे निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है कंड्यूट वायरिंग, पावर वायरिंग, ऊपरी तार, भूमिगत केबल। तो ब्रिटानिया जोड़ एक प्रकार का विद्युतीय जोड़ है, उससे निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? वह रहता है हमारा ऊपरी तार। यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ऊपरी तार। तो ब्रिटानिया जोड़ एक प्रकार का विद्युतीय जोड़ है, इस जोड़ का उपयोग ओवरहेड लाइन में किया जाता है। ब्रिटानिया जोड़ होता क्या है कि इस प्रकार के जोड़ में तारों तथा केबल के चालकों को एक दूसरे के समांतर व सटाकर रखा जाता है, समापक सिरों को समकोण पर मोड़ दिया जाता है, फिर दोनों तारों पर एक तीसरा तार लपेटकर जोड़ तैयार किया जाता है। इसका प्रयोग ओवरहेड लाइन में किया जाता है। बीस नंबर क्वेश्चन है, for boring small hole on wooden articles which tool is use. लकड़ी के लेखों पर छोटे छेद उबाऊ के लिए कौन सा उपकरण प्रयुक्त किया जाता है? यह आपका डीएमआरसी मेंटेनर में आया हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है माइल्ड स्टील, ब्राडल स्टील, जिमलेट। तो लकड़ी के लेखों पर छोटे छेद उबाऊ के लिए जो उपकरण प्रयुक्त किया जाता है वह ब्राडल रहता है। लकड़ी के लेखों पर छोटे होल बेयरिंग बोरिंग के लिए सूजा यानी कि ब्राडल, ब्राडल मतलब क्या होता है? सू, सूजा का उपयोग किया जाता है।
इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि एक तार के व्यास को निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रयोग से मापा जा सकता है? Wire gauge, thread ring gauge, thread plug gauge, ring gauge. तो अगर आपको तार का व्यास मापना है तो हम लोग किसका यूज करते हैं? वायर गेज। नाम से ही पता है वायर गेज मतलब तार मापना है, वायर वायर मापने के लिए वायर गेज का यूज करेंगे। और इसके द्वारा हम लोग क्या करते हैं कि वायर गेज द्वारा सुपर इनेमल तारों तथा केबलों का व्यास ज्ञात किया जाता है। इसके चारों ओर परिधि पर कटिंग होती है जिन पर नंबर लिखे होते हैं। इसमें तार को डालकर उसकी गेज ज्ञात करते हैं। जिस स्लॉट में तार ठीक से फिट हो जाता है वही उसका नंबर गेज हो जाता है। बाईस नंबर क्वेश्चन है कि if one primary side S T fuse blow out then the primary delta circuit will become a V circuit which will be able to work at. यदि एक प्राथमिक पक्ष एस टी फ्यूज उड़ जाता है तो प्राथमिक डेल्टा फ्यूज वी परिपथ हो जाता है, तो जो डट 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 प्रकार करने में सक्षम होगा। तो इसके लिए सक्षम हो कि अंठावन प्रतिशत ऑफ फुल लोड, पूर्ण भार का अंठावन प्रतिशत कार्य करेगा। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि डट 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 का ग्राइंडिंग करके टेपों को पुनः तेज किया जाता है। तो टेपों को पुनः तेज करने के लिए हम लोग बांसुरी यानी कि फ्लूट्स का प्रयोग करते हैं। बांसुरी का ग्राइंडिंग करके टेपों को पुनः तेज किया जा सकता है। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, टैप्स काटने के लिए उपयोग होने वाले ऐसे उपकरण हैं जिनका इस्तेमाल किसको काटने के लिए किया जाता है। तो देखिए जो टैप्स रहते हैं इनका प्रयोग हम लोग आंतरिक धागा या आंतरिक थ्रेड काटने के लिए हम लोग यूज करते हैं। तो टैप्स काटने के लिए उपयोग होने वाले ऐसे उपकरण जिनका उपयोग आंतरिक धागा काटने के लिए उपयोग किया जाता है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है जो कि डी एम आर सी में आया हुआ क्वेश्चन है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं इसके कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो एक तार की मोटाई डट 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 का उपयोग करके मापा जाता है। तो तार की मोटाई का जिसको उपयोग करके मापा जाता है वह वायर गेज के द्वारा मापा जाता है। ये क्वेश्चन शायद पहले भी आ चुका है। तो वायर गेज के द्वारा हम लोग तार की मोटाई मापते हैं। तो दोस्तों अगर पसंद आ रहा हो वीडियो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जिन लोगों ने वीडियो को शेयर नहीं किया है वो लोग वीडियो को शेयर कर दें। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि हथौड़े का उपयोग करते समय क्या सावधानी बरतनी चाहिए, उसका हत्था कैसा होना चाहिए। तो देखिए हथौड़े का उपयोग करते समय सावधानी क्या बरतना चाहिए कि उसका जो हत्था होता है वह कसकर फिट होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? कसकर फिट होना चाहिए। तो यही चीज़ यहाँ पे लिखा है कि कसकर फिट होना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट होगा।
ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि एक रेखा को स्केल पर एक सेंटीमीटर द्वारा दिखाया गया है, इसकी रिप्रेजेंटेटिव फैक्टर का मान कितना होगा? तो देखिए रिप्रेजेंटेटिव जो फैक्टर होता है आर एफ फैक्टर, इसका मान निकालने के लिए ये होता है कि एक मीटर बराबर एक सेंटीमीटर, परंतु एक मीटर इक्वल टू सौ सेंटीमीटर या सौ सेंटीमीटर बराबर एक मीटर, या एक सेंटीमीटर बराबर एक बटे सौ मीटर। तो आपका जो हो जाएगा representative factor R F factor होता है, यह आपका एक बटा सौ आ जाएगा। ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन है, the designation of sheet of size five nine four multiply eight four one as per I S O A series is. I S O A series के अनुसार आकार पाँच सौ चौरानवे तथा मल्टीप्लाई आठ सौ इकतालीस के सीट की डिजाइनेशन को क्या कहा जाता है? तो देखिए ये जो साइज का आकार होता है यह ए वन साइज का आकार होता है कि पाँच सौ चौरानवे गुणे आठ सौ इकतालीस, यह हमारा होता है ए वन साइज का आकार होता है, मीटर स्क्वायर में रहेगा ये, M M square, M M square रहेगा ये। यहाँ पे देख सकते हैं कि क्या होता है कि ए not A zero size का जो रहता है इसका आठ सौ इकतालीस गुणे ग्यारह सौ नवासी होता है। फिर ए वन का इतना होता है, A two A three four, आप देख सकते हैं। Twenty nine degree number question है कि French curve are used for drawing, French curve किसके चित्रांकन के लिए प्रयोग किया जाता है? तो देखिए जो फ्रेंच कर्व यूज किया जाता है इसके द्वारा हम लोग रेगुलर शेप यानी कि अनियमित आकृति अगर आपको बनाना है तो हम लोग वहाँ पे फ्रेंच कर्व यूज कर सकते हैं। तीस नंबर क्वेश्चन है, in electrical drawing a transformer is represented as, विद्युत चित्रांकन में एक ट्रांसफार्मर को किस प्रकार दर्शाया जाता है? तो देखिए अगर आपको ट्रांसफार्मर दर्शाना है तो उसे हम लोग क्या करते हैं, दो इंटरसेक्टिंग सर्कल के द्वारा दर्शाते हैं। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। दो इंटरसेक्टिंग सर्कल मतलब कुछ इस तरह से हम लोग दर्शाते हैं, दो प्रतिच्छेदन वृत्त द्वारा दर्शाया जाता है ट्रांसफार्मर को। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, which plier are most suitable for cutting hard wire, कठोर तारों को काटने के लिए कौन सा प्लायर उपयोग किया जाता है? तो अगर आपको कठोर तार काटना है तो उसके लिए हम लोग डायगोनल यानी कि विकर्ण कटर प्लायर का यूज करते हैं। और जो विकर्ण कटिंग प्लायर होते हैं यह सौ, एक सौ पच्चीस, एक सौ चालीस, एक सौ साठ, एक सौ अस्सी एवं दो सौ एम एम लंबाई तक के बनाए जाते हैं। और इनका प्रयोग केबल या कार्ड यानी कि कॉर्ड का आवरण व रोधन हटाने के लिए भी किया जाता है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि रेती फाइल की पहचान कीजिए, कौन सा रेती हो सकता है? तो देखिए ये होता है हमारा कि रस्प कट फाइल है ये हमारा, जो इस तरह से अगर है दांते अगर इसके, तो ये हमारा रस्प कट फाइल होता है। अगर ये हमारा इस तरह से कुछ है तो ये हमारा होता है डबल कट, डबल कट वाली रेती होती है, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे डबल खांचे हैं।
चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि गोलाकार छिद्र के परिष्करण के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो गोलाकार छिद्र के परिष्करण के लिए जो उपकरण यूज किया जाता है वह अर्ध गोलाकार यानी कि हाफ राउंड रेती रहता है। तो देखिए ये हमारे एएलपी में आया हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए इसके बाद ये हमारा है आज का लास्ट क्वेश्चन 35 नंबर का कि प्रयुक्त वस्तु को पकड़ने के लिए कौन से प्लायर सबसे उपयुक्त होते हैं? Option nose plier, side cutting plier, diagonal cutter, wire stripper. तो प्रयुक्त वस्तु को पकड़ने के लिए जो प्लायर उपयोग किया जाता है यह प्लायर रहता है हमारा नोज प्लायर। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, नोज प्लायर। प्रयुक्त वस्तु को पकड़ने के लिए नोज प्लायर सबसे उपयुक्त होता है और इसका प्रयोग छोटे भागों तथा अवयवों को पकड़ने और खींचने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो जाते जाते लाइक कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। और सात बजे आप लोग डेली लाइव आ जाया करें, लेट ना करें। और सभी लोग कमेंट बॉक्स में अपना आंसर ज़रूर बताएं कि क्या सही हो सकता है, सही गलत की बात ना करें क्योंकि गलती होगी फिर सुधार भी होगा। तो आप लोग सभी लोग कमेंट करिए, हिचकिचाएं ना कि हमारा गलत हो जाएगा। भाई गलत तो होना ही है, सही होना है, कुछ ना तो कुछ होगा ही। तो सही आंसर हम आपको बताएंगे ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you. Next video हमारा रहेगा इलेक्ट्रिसिटी पर।